Soybean तेल में बन रही तेजी। दरअसल वैवाहिक सीजन के चलते सोया तेल में डिमांड अच्छी खासी बनी हुई है। बाजारों में तंग सप्लाई की वजह से सोया तेल के दाम धीरे धीरे बढ़ रहे हैं। वहीं बुधवार के बाजारों में सोयाबीन तेल इंदौर में 935 से 945 रुपये प्रति 10 किलो पर पहुँच गया, जबकि भारत में बंदरगाहों पर खाद्य तेलों की शॉर्टेज की खबरों से रोजाना सोया तेल में बढ़त देखने को मिल रही है। खबरें आ रही हैं कि मार्च के पहले 10 दिन में सोया का कोई शिपमेंट नहीं पहुँच रहा है, लिहाजा तेजी अभी थमने के आसार कम है। इधर सीबोट और अर्जेंटीना एफओबी में उठाव के कारण सोया तेल का सेंटीमेंट पॉजिटिव रहने की उम्मीद है। दरअसल कुछ व्यापारियों का कहना है कि बढ़ते दाम और अन्य खाद्य तेल की प्रतिस्पर्धी उपलब्धता के कारण खरीदारी आवश्यकता पूर्ति हेतु बनी हुई है। व्यापारियों को डिमांड के अनुसार खरीदारी और ऊपरी स्तरों पर मौजूदा स्टॉक पर प्रॉफिट बुकिंग पर फोकस करना चाहिए। वहीं मिली जानकारी के अनुसार भारत और चीन की मांग बढ़ने पर केएलसी को सपोर्ट मिल सकता है। दरअसल कमजोर निर्यात और उत्पादन में सुधार ऊपरी स्तरों पर थोड़ा दबाव डाल सकते हैं, लेकिन फिलहाल जो स्थिति बन रही है कि शिपमेंट ना पहुँचने से कीमतों में तेजी की उम्मीद बरकरार है। Bureau report, market times TV.